नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रोहिद IPL 2021 का समापन अपकी दुबई में हुआ चिन्ने सूपर किंग्स फाइनल जीत कर चौथी बार भी जीता बने वहीं दूसरी तरह विश्कब भी अब अपने अंतिम पड़ा उपर है इस दौरान BCCI 2022 के IPL के लिए पूरी तरीके से तैयारिया कर रही है तो वहीं IPL की जो फ्रेंचाजी है वो भी अपनी टीम विवस्थित करने में लगी हुई है सभी टीमें अपने कोच अपने स्टाफ को लेकर पूरी तरीके से आस्वस्त होना चाहती है इसी दौरान RCB की कप्तानी विराट को ही छोड़ चुके हैं जैसा सब को पता है तो वहीं उनके कोच की भी नई नियुक्ती हो चुकी है मतलब RCB के नए कप्तान और नए कोच IPL 2022 के सीजन में दिखेंगे फिलाल आपको बता दें कि कप्तान कौन होगा अभी इसका एलान RCB की तरफ से नहीं हुआ है लेकिन नए हिट कोच को लेकर BCCI ने बयान जारी कर ये बता दिया है कि भारत के पूर्व खिलाडी संजेबांगर अब हिट के उच की भूमिका RCB की निभाएंगे मतलब संजेबांगर रॉयल चेलेंजरस बैंगलोर के अगले कोच होंगे वो माइक हैसन की जगा लेंगे और माइक हैसन टीम के डारेक्टर बने रहेंगे RCB ने एक बयान जारी करके संजेबांगर के कोच बनने की नियुक्ति की जानकारी दी RCB ने लिखा रॉयल चेलेंजरस बैंगलोर की टीम आगामी सीजन के लिए संजेबांगर को अपना हिट कोच नियुक्ति की जाने का एलान करती है बांगर माइक हैसन की जगा टीम के हिट कोच बनेंगे माइक हैसन पहले की तरह ही डॉरेक्टर और ट्रिकेट ओफरेसंस के तौर पर काम करते रहेंगे हैसन ने IPL 2021 के दूसरे चरण में हिट कोच की भूमिका भी निभाई थी फिलहाल RCB ने ये बयान जारी करके अपने नए कोच की जानकारी सभी को दे दी है अब देखना होगा कि विराट कोहली जब कप्तानी छोड़ चुके हैं तो RCB का नया कप्तान कौन होगा फिलहाल चर्चाएं चल रहे हैं कि केल राहूल को RCB अपनी टीम में शामिल करेगा और वही RCB के जखले कप्तान होगे वैसे संजे बांगल के कोज बनने पर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं